तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। मेरा नाम है अतुल शुक्ला और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए महत्वपूर्ण अपडेट है। जैसा कि आपको पता है, डीपीआई का एक नया आदेश अभी हाल ही में जारी किया गया है। कल इस आदेश के बारे में अखबार में निकला था कि इस पर कोई ना कोई प्रक्रिया अब जो है डीपीआई के द्वारा की जाएगी, तो अब joining में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी और पुराने अतिथि शिक्षक जो लगातार हटाए जा रहे थे उनके लिए भी यह फ़ायदे की बात हो सकती है। तो चलिए पूरी खबर पढ़ लेते हैं और देखते हैं क्या नया अपडेट यहाँ पर निकल करके आया है। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये तीन तारीख यानी कि कल यह आदेश डीपीआई के द्वारा जारी किया गया है। आइए आदेश के बारे में पूरी जानकारी आपको देते हैं। अगर हम यहाँ पर देखें, समग्र शिक्षा सेकेंडरी एजुकेशन लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश भोपाल के द्वारा तीन नौ दो हज़ार चौबीस यानी कि तीन तारीख को कल यह जारी किया गया है। प्रति है समस्त अनुबंधित वोकेशनल ट्रेनिंग पार्टनर्स नवीन व्यावसायिक शिक्षा समग्र शिक्षा एजुकेशन मध्य प्रदेश। विषय देख लीजिए, विषय है नवीन व्यावसायिक शिक्षा से संबंधित विद्यालयों में व्यावसायिक प्रशिक्षकों की उपस्थिति हेतु बाबत। अभी वोकेशनल ट्रेनर जो पुराने पहले से काम कर रहे थे उनको निकाल करके नई भर्ती परीक्षा आयोजित कराने के लिए डीपीआई ने आदेश जारी किया था, जिसको कि वोकेशनल ट्रेनर्स ने हाईकोर्ट में जाकर के जो है चुनौती दी और हाईकोर्ट ने यह आदेश निकाला कि पुराने ट्रेनर्स को हटाना ठीक नहीं है। कल वाले अखबार वाले अपडेट में ये निकली थी, कल वाले अखबार में कि हाईकोर्ट ने मना कर दिया कि पुराने वाले जितने भी वोकेशनल ट्रेनर्स हैं उनको नहीं हटाया जाएगा, ठीक है। तो उस बात को अब मानते हुए डीपीआई ने यह आदेश जारी कर दिया है। अब यही सेम प्रक्रिया अतिथि शिक्षकों के साथ में भी होने वाली है। जो पुराने अतिथि शिक्षक पहले से कार्य कर रहे हैं स्कूलों में, अब उनको नहीं हटाया जाएगा। इस बात को लेकर के जल्द ही जितने भी अतिथि शिक्षकों को हटाया जा रहा है वो अपनी बात लेकर के हाई कोर्ट में जा सकते हैं। चलिए फिलहाल इस जो रिजल्ट आया है, डीपीआई ने जो आदेश जारी किया है उसको देख लेते हैं कि इस आदेश में क्या-क्या बातें मानने के लिए डीपीआई तैयार हो गया है। देखिए, विषयांतर्गत व्यावसायिक शिक्षा संचालन हेतु नवीन वीटीपी चयन उपरांत चयनित वीटीपीस को दिनांक दो सात को कार्यादेश जारी किए गए हैं, जिनके विरुद्ध पूर्व से कार्यरत व्यावसायिक प्रशिक्षकों द्वारा माननीय उच्च न्यायालय में विभिन्न याचिकाएं दायर की गई हैं। माननीय उच्च न्यायालय के द्वारा इस प्रकार की समस्त याचिकाओं को डब्ल्यूपी दिया गया है, ठीक है, रिट पिटीशन नंबर कौन सा है, के साथ क्लब करते हुए दिनांक तीस आठ दो हज़ार चौबीस को अंतिम निर्णय पारित किया गया, ठीक है, अंतिम निर्णय पारित किया गया। अंतिम निर्णय के अनुसार निम्नलिखित कार्य करना सुनिश्चित करें। देखिए नंबर एक, सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस में कार्यरत समस्त व्यवसायिक शिक्षक प्रशिक्षकों को संबंधित विद्यालयों में यथावत व्यावसायिक प्रशिक्षक के रूप में कार्य करने हेतु छः नौ दो हज़ार चौबीस तक सीधे संबंधित विद्यालय में उपस्थित करवाइए। यानी कि पहले से जितने भी शिक्षक कार्य कर रहे थे 2023-24 में जितने भी शिक्षकों ने काम किया उनको तुरंत आप ज्वाइनिंग दीजिए और 6 नौ 2024 यानी 6 सितंबर को वो हमको स्कूलों में मिलने चाहिए, ठीक है। ये पुराने शिक्षकों के लिए हो गया। नवीन शिक्षकों के लिए देखिए, सत्र 2024-25 में नवीन स्वीकृत विद्यालयों में नवीन चयन प्रक्रिया के द्वारा चयनित व्यावसायिक प्रशिक्षकों को संबंधित जिले के जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय में दिनांक छः नौ दो हज़ार चौबीस तक अभिलेख सत्यापन हेतु उपस्थित करवाना एवं जिला शिक्षा अधिकारी के द्वारा अभिलेख सत्यापन उपरांत व्यवसायिक प्रशिक्षक को उसी दिन संबंधित विद्यालय में उपस्थित करवाना। यानी कि जितने भी नए आपके व्यवसायिक शिक्षक वोकेशनल ट्रेनर जितने भी नए सिलेक्ट हुए हैं उनको भाई आप छः तारीख को उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाइए, डीवी करवाइए और छः तारीख को ही उनको बता दीजिए कि आपको नए स्कूलों में जाना है, पुराने स्कूलों में नहीं जाना। पुराने जहाँ पर पहले से वोकेशनल ट्रेनर्स काम कर रहे हैं उस स्कूलों में आपको नहीं जाना है। नया स्कूल उनको जो है दीजिए जहां पर वो जाकर के ट्रेनिंग वगैरह करवाएंगे। व्यवसायिक प्रशिक्षक उपस्थित करवाने संबंधित पृच्छा हेतु बीटीपी द्वारा कार्यालय में संबंधित ओआईसी से संपर्क कर सकते हैं। पृच्छा का समाधान न होने की स्थिति में नोडल अधिकारी श्री अभिनव आर, इनका मोबाइल नंबर दिया है, सहायक संचालक से आप संपर्क कर, कर सकते हैं संलग्न उपरोक्ता अनुसार, ठीक है। तो अब डीपीआई ने भी आदेश जारी कर दिया। भाई हाईकोर्ट की बात को मानते हुए डीपीआई ने कह दिया कि जितने पुराने वोकेशनल ट्रेनर्स हैं जिन्होंने दो हज़ार तेईस चौबीस में कार्य किया था उनको नहीं हटाया जाएगा, उनको उन्हीं विद्यालयों में जहाँ पर वे पिछले साल पढ़ा रहे थे उन्हीं विद्यालयों में कार्यरत रखा जाएगा और जो नए वोकेशनल ट्रेनर्स होंगे उनको नए विद्यालय जो खुले हैं वहां पर उनको भेजा जाएगा, ठीक है। तो ये सीधे सीधे अतिथि शिक्षकों पर भी लागू होती है। अब ये अतिथि शिक्षक तब आवेदन कर पाएंगे हाईकोर्ट में जब ये आपकी अतिथि शिक्षक प्रक्रिया समाप्त हो जाएगी और अगर पुराने वाले शिक्षकों को हटाया जाता है जो पहले से काम कर रहे हैं दो हज़ार तेईस चौबीस वाले उनको हटाया जाता है, नए शिक्षकों को वहाँ पर भरा जाता है, तो ऐसी स्थिति में जो आपके अतिथि शिक्षक हैं वो भी यहाँ पर हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं, क्योंकि 10 से 15 साल से लगातार जो है अतिथि शिक्षक शिक्षक के रूप में अपनी सेवा दे रहे हैं, ठीक है। तो इससे संबंधित कोई नई अपडेट आएगी तो हम आपको सूचित करेंगे। फिलहाल आपको बता दें आज शाम को छः बजे से आप लोग जो नए अतिथि शिक्षक हैं वो लोग आवेदन कर सकते हैं मध्य प्रदेश में। साथ ही साथ में वे पुराने शिक्षक जिनकी ज्वाइनिंग नहीं हो पाई है किसी कारणवश वे भी आवेदन अपना कर सकते हैं। शाम को छः बजे पोर्टल खुल जाएगा, उसका आदेश भी जल्दी ही जारी होगा। उसका आदेश जैसे जारी होता है हम तुरंत आपको सूचित करेंगे। उसके लिए जरूरी है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। ये जो आदेश है ये स्पेशली वोकेशनल ट्रेनर्स के लिए था, लेकिन ये सीधे सीधे अतिथि शिक्षकों से भी संबंधित है, क्योंकि अतिथि शिक्षक भी लगातार कार्य कर रहे हैं विद्यालयों में और अब उनको धीरे धीरे हटाया जा रहा है, उनके स्थान पर नए शिक्षकों को भर्ती किया जा रहा है, ठीक है। चलिए मिलते हैं किसी नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। नीचे Telegram चैनल की लिंक दी गई, Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर हम आपके लिए फ्री में स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराते हैं जिससे कि आपकी तैयारी और बेहतरीन हो सके, ठीक है। Success Junction Live के नाम से वो Telegram चैनल है। चलिए धन्यवाद।